शरीर के स्वस्थ रहने के लिए डाइजेस्टिव सिस्टम का ठीक होना बहुत ज़रूरी है। पाचन सही ना होने पर पेट संबंधित समस्याओं से तो जूझना पड़ता ही है, और भी कई समस्याएं हो सकती हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Dr. Ruchi Agarwal. मेरी इस नई यूट्यूब वीडियो में आज हम बात करेंगे ऐसी ही एक पेट संबंधित समस्या Indigestion के बारे में। Indigestion या अपच कोई बीमारी नहीं है, परंतु कुछ लक्षणों का अनुभव है, जैसे पेट में दर्द होना, खाने के तुरंत बाद पेट में डिस्कम्फर्ट सी फीलिंग होना, पेट का भरा हुआ महसूस होना जिससे कि आप अपना खाना पूरा ख़त्म नहीं कर पाते, पेट के ऊपरी हिस्से में जलन होना, जी मचलना, डकारें आना, Gas बनना इत्यादि। खराब दिनचर्या, बहुत लंबे समय तक कुछ ना खाना या फिर ओवर eating करना, पर्याप्त मात्रा में पानी ना पीना, रात को ठीक से नींद ना लेना, ज़्यादा अनहेल्दी फूड जैसे तला भुना या जंक फूड्स अधिक मात्रा में लेने से पाचन क्रिया पर बुरा असर पड़ता है, जिससे Indigestion या अपच की समस्या होने लगती है। अधिक धूम्रपान या अल्कोहल के सेवन का भी पाचन क्रिया पर बहुत बुरा असर पड़ता है। इसलिए लाइफस्टाइल में कुछ चेंजेस करके पाचन में सुधार किया जा सकता है और इन लक्षणों से राहत पाई जा सकती है। जैसे दिन भर में छोटे भोजन करें, खाना धीरे-धीरे चबाकर खाएं, स्मोकिंग और अल्कोहल का कंजम्पशन ना करें, पर्याप्त मात्रा में नींद लें, पानी खूब पिएं, मसालेदार और फैटी फूड्स को अवॉइड करें क्योंकि ये इन समस्याओं को ट्रिगर कर सकते हैं। कॉफ़ी, कोल्ड ड्रिंक्स का सेवन कम करें। पेट में जलन पैदा करने वाली मेडिसिन्स जैसे स्टेरॉइड्स लेना बंद कर दें, एक्सेस वेट को कम करें और योगा के माध्यम से तनाव को कम करने की कोशिश करें। मुख्य तौर पर Indigestion के यही कारण होते हैं, लेकिन कई बार Indigestion कई और कारणों की वजह से भी हो सकती है, जैसे peptic ulcers, coeliac disease. इसमें ग्लूटेन स्मॉल इंटेस्टाइन में डाइजेस्ट नहीं होता, उससे स्मॉल इंटेस्टाइन को नुकसान पहुंचता है। GERD, gastroesophageal reflux disease, gall bladder में स्टोन्स होना, इंटेस्टाइन्स में ब्लॉकेज होना, constipation इत्यादि। इन केसेस में proper diagnosis and medical treatment की ज़रूरत होती है। Homoeopathic treatment Indigestion के लिए एक इफ़ेक्टिव ट्रीटमेंट है। Homoeopathic medicines इस समस्या को जड़ से ख़त्म करने में मदद करती हैं और इनके कोई side-effects भी नहीं हैं। Top indicated homeopathic medicines for indigestion हैं China, Carbo Veg and Lycopodium. भोजन करने के बाद सीने में दर्द या फिर छाती के बीच में कुछ गोले जैसा महसूस हो रहा हो तो China 30 इंडिकेट करती है।
पेट खराब होने के कारण सिर घूमना, Gas बनना, कब्ज़ी, डकारें आ रही हों तो Carbo Veg इंडिकेट करती है। अगर खाना डाइजेस्ट नहीं हो रहा है, कुछ भी खाने के बाद पेट में Gas बन रही है, खूब डकारें आ रही हैं तो Lycopodium इंडिकेट करती है। खाना हज़म करने के लिए होम्योपैथिक मेडिसिन Carica Papaya का मदर टिंचर काफ़ी इफ़ेक्टिव है। काफ़ी देर कुछ ना खाने से पेट में दर्द होता है और अगर कुछ खा लेते हैं तो उसके बाद Gas बनने लगती है, उल्टी हो जाती है और सारा खाना निकल जाता है, कुछ भी हज़म नहीं होता, तो ये मेडिसिन इंडिकेट करती है। इसके अलावा Gas, Acidity और Indigestion के लिए SBL का बायोकैम नंबर 25 काफ़ी इफ़ेक्टिव है। भोजन के बाद रोज़ाना अगर चार गोलियां गुनगुने पानी में घोल कर लें तो आपको काफ़ी लाभ होगा। लेकिन जैसे मैं हमेशा कहती हूँ कि कोई भी मेडिसिन आप अपने आप नहीं लें क्योंकि उससे आपको नुकसान हो सकता है। किसी होम्योपैथिक फिजिशियन की गाइडेंस में ही प्रॉपर होम्योपैथिक ट्रीटमेंट लें ताकि आपकी समस्या को जड़ से ख़त्म किया जा सके। फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही। I hope ये वीडियो आप सबके लिए यूज़फुल था। इसे share करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.